आज 5 June 2021 बाप दादा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, पूरा वर्षा पूरा वर्षा लेने के लिए एक बाप से पूरी प्रीत रखो। पूरे वर्ष के लिए क्या करना है? एक बाप से पूरी प्रीत रखो तो तुम्हारी प्रीत किसी भी देहधारी से नहीं होनी चाहिए, किसी भी देहधारी से नहीं होनी चाहिए। किसी में कौन कौन आएगा? लौकिक, अलौकिक, सूक्ष्म वतनवासी, देवी देवताएं। घर में लोगों ने भगवान बहुत इकट्ठे कर रखे हैं, मूर्तियां सबकी लगा रखी हैं, वो भी तो देहधारी हैं। बाबा तो कहते हैं सूक्ष्म वतनवासी, ब्रह्मा विष्णु शंकर, जिनकी सूक्ष्म देह है, उनसे भी प्रीत नहीं होनी चाहिए। सूक्ष्म वतन से पार जो गॉड फादर, परम पिता परमात्मा हिंदी में कहते हैं, सिर्फ उससे प्रीत पूरी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि बाबा कहते बाप एक है, बाकी सब हैं उनके बच्चे। भाई भाई, कोई भी भाई कितना भी परफेक्ट है, वो आपको वर्षा नहीं देगा। जब वर्षा ही नहीं देगा तो याद करने का, प्रीत कर रखने का फायदा क्या है? प्यार सबसे, पर बुद्धि फंसी हुई कहीं ना हो, ये चेक करेंगे। क्यों? क्योंकि हमने बाबा से पूरी प्रीत क्यों रखनी है? क्योंकि हमने पूरा वर्षा लेना है, पूरी वसीयत लेनी है, सुख शांति संपन्न सब चीजें लेनी है। अब प्रश्न है, जो अपने दैवी संप्रदाय के होंगे, जो अपने देवता बनने वाले होंगे, संप्रदाय में आने वाले होंगे, उनके सामने कौन से अक्षर घूमते रहेंगे? बार बार बुद्धि में वही घूमता रहेगा, बार बार बुद्धि को वही टच होता रहेगा। दैवी संप्रदाय वालों के, देवता जिन्होंने बनना है। उत्तर है, जब तुम उन्हें बताएंगे कि बाप को याद करने से विकर्म विनाश होते हैं और, और बाप को याद करने से एक तो विकर्म विनाश होते हैं जो हमने पिछले विकर्म किए हुए हैं, और देवी देवता धर्म की स्थापना होती है। एक तो विकर्म विनाश हो रहे हैं और देवता धर्म की स्थापना हो रही है। तो ये अक्षर उनके सामने घूमते रहेंगे, यानी कि उनकी बुद्धि में आएगा हमें देवता बनना है, हमें ही देवता बनना है। एक बात टच होगी, बुद्धि में फै-, बैठ गई, हमें ही देवता बनना है। इसलिए सबसे इम्पोर्टेंट हमारा खान पान शुद्ध होना चाहिए। हमारा खाना पीना शुद्ध होना चाहिए, यानी कि जो देवताओं को ऑफर करते हैं वही हमारा खान पान हो। और आज तो देवताओं को भी अशुद्ध भोजन खिलाते हैं, इतना तामसिकता बढ़ गई है। तो नवरात्रि में देखो क्या खिलाते हैं, लहसुन प्याज भी नहीं खिलाते, तो हम क्यों उसका सेवन करें। गीत है भोलेनाथ से निराला और कोई नहीं, बिगड़ी को बनाने वाला और कोई नहीं। कैसे बिगड़ी को बनाता है? आगे है अगम निगम के भेद खोले, यानी कैसे दुनिया में आए, कैसे जाना है, ये सारे भेद बाबा खोल देता है। ओम शांति। भोलेनाथ के बच्चे सुन रहे हैं, किससे? भोलानाथ से। और भोलानाथ शिव को ही कहा जाता है, शंकर को नहीं। उनका नाम ही है शिव। अब भोलानाथ के बच्चे अर्थात शिव के बच्चे।
बच्चे यानी आत्माएं सुन रही हैं इन कानों से, तो अभी तुम बच्चे बने हो आत्म अभिमानी। जब हमारे को ये स्मृति रहती है, मैं इन कानों से सुन रहा हूँ, आंखों से देख रही हूँ, हाथों से कार्य कर रही हूँ, टांगों से चल रही हूँ, इस कॉन्शियस में रहना, यह है सोल कॉन्शियस रहना। अब बच्चे टेप पर भी मुरली सुनते हैं तो समझते हैं शिव बाबा, शिव जो हमारा बाप है, हमको अपना परिचय देते हैं। क्या परिचय दिया? कि मैं सभी आत्माओं का बाप हूँ, जिसको तुम परम पिता, परम आत्मा यानी परमात्मा कहते हो, उनको सदैव फादर ही कहते हैं। कौन कहते हैं कि वो फादर है? आत्मा। और आत्मा को अब ज्ञान मिला है, और दुनिया में कोई मनुष्य मात्र को ये ज्ञान ही नहीं है। कौन सा ज्ञान? कि हम आत्मा हैं और हम आत्मा को दो बाप हैं, एक फिजिकल फादर साकार बाप और एक है निराकार। आत्माओं का बाप निराकार, आत्मा भी निराकार है, उनका बाप भी निराकार है। वो है परम पिता, सुप्रीम फादर, आत्माओं का पिता। अब ये समझाने और कोई दे ही ना सके, तो बाप के सिवाय और कोई ये पूछ ही ना सके। तो बाप ही पूछते हैं, तुम जो कहते हो परम पिता परमात्मा गॉड फादर, वो तुम किसके लिए कहते हो? क्या लौकिक बाप के लिए वह पारलौकिक बाप के लिए? अब लौकिक बाप को गॉड फादर कहेंगे? हिंदी में अक्षर भी है परम पिता। अब वो तो एक ही निराकार है। अब ईश्वर, भगवान, अल्लाह, प्रभु, वाहेगुरु कहने से वो बाप सिद्ध नहीं होता, बाप की फीलिंग नहीं आती।
गॉड फादर अक्षर अच्छा है, यानी आत्मा ने कहा वो हमारा गॉड फादर है। जिसको दुनिया गॉड कहती है वो हमारा फादर है। अब लौकिक फादर तो सिर्फ शरीर का बाप है। तुम सबसे तुम सबसे पूछा जाता है तुमको कितने फादर्स हैं, तो एक है लौकिक, दूसरा है पारलौकिक। एक शरीर का पिता, एक आत्माओं का पिता। दोनों में बड़ा कौन? जरूर कहेंगे पारलौकिक फादर, क्योंकि लौकिक फादर जो है वो भी उसी को याद करता है। उनकी महिमा है, क्या महिमा उनकी? सब पतितों को पावन बनाने वाला पारलौकिक बाप। अब ये भी अभी तुम ही समझते हो और दुनिया में ये कोई भी नहीं समझते। तो वो भी बाबा ने समझाया, तुमको पारलौकिक बाप से प्रीत है और औरों की है विनाश काले विपरीत बुद्धि, और विनाश का समय अभी है। वही महाभारत की लड़ाई जिसे थर्ड वर्ल्ड वॉर कह रहे हैं, अब लगनी है। एरोप्लेन्स, टैंक्स आदि एक दूसरे को सप्लाई कर रहे हैं, सबको देते जाते हैं पैसे से, जिसको जो चाहे उनको देते जाते हैं, उधार पर भी लेते हैं। तो प्लेन, बारूद आदि ये सब इस समय खरीद करते हैं। ये सब चीज़ें बड़ी महंगी होती है, विलायत वाले बनाते हैं, वही फिर बेचते रहते हैं और ढूंढते रहते हैं कहाँ कहाँ पंगा है, चलो हमारा बिजनेस है, खरीदारी खरीदारी करें। अब भारतवासी थोड़ा ही एरोप्लेन आदि बेचते हैं। अब ये सब चीज़ें बाहर से आई हुई हैं। अब अब सवाल उठता है, जो चीज़ खरीद करेंगे सो ज़रूर काम में ही लाएंगे, फेंकने के लिए थोड़ा ही लेंगे। इतनी महंगी महंगी चीज़ें फेंकेंगे तो ना, तो वो है विनाश काले विपरीत बुद्धि यादव संप्रदाय। विदेशी कौन है सारे? यादव संप्रदाय जो यूरोप में रहते हैं, उसमें सभी विदेशी आ गए।
और भारत, भारत तो है अविनाशी खंड। क्यों? क्योंकि अविनाशी बाप का बर्थ प्लेस है। यानी बाबा आते ही तब हैं जब पुरानी दुनिया खत्म होनी है और जन्म वहां लेते हैं जहां कभी खत्म ही नहीं होना है। भारत अविनाशी है, कभी खत्म नहीं होता। तो बाप आया था तभी तो प्रूफ क्या है, शिव जयंती मनाते हैं, परंतु मनाने वालों को ये पता नहीं है कि शिव बाबा कब आते हैं। कब आते हैं पता है बच्चों को? कब आए शिव बाबा?
कल्प के संगम पे,
कौन से सन में आए थे?
संगम पे
सन
सन नहीं,
कौन से सन था जब बाबा आए थे, प्रवेश किया था बाबा ने परमात्मा?
थर्टी सिक्स, नाइनटीन थर्टी
थर्टी सिक्स कि थर्टी सेवन?
सिक्स सुना तो थर्टी सिक्स था।
कब आए थे? छत्तीस सैंतीस में?
वैसे तो कहा जाए तो बाबा का पार्ट तो भक्ति मार्ग से द्वापर से शुरू होता है।
बाबा छत्तीस में आए कि सैंतीस में आए, कंफर्मेशन नहीं है, तभी कहते हैं थर्टी सिक्स थर्टी सेवन। क्यों? बाबा ने कब प्रवेश किया ये पता ही नहीं, क्योंकि साक्षात्कार तो भक्ति मार्ग से चल रहे थे। अभी नया ज्ञान था कि भगवान प्रवेश करेंगे, ये सोचा नहीं था। अब वो साक्षात्कार करा रहे हैं कि प्रवेश हो गए, पता ही नहीं चला। इसलिए शिव बाबा के जन्म की कोई डेट नहीं है। कहते हैं लगभग थर्टी सिक्स और थर्टी सेवन के बीच में प्रवेश हो गए। ठीक है। अब बाप कहते हैं वो हैं कौन? जिन्होंने सारे एम्यूनिशंस बनाए, मिसाइल्स बना रहे हैं, वो हैं यूरोपवासी यादव संप्रदाय, जो सतयुग में होते ही नहीं, ना बौद्धि ना क्रिश्चियन आदि होते हैं। अब बाप कहते हैं उन्हों की है विनाश काले विपरीत बुद्धि। क्यों उनकी क्यों है विनाश काले विपरीत बुद्धि? क्योंकि परमात्मा बाप को सर्वव्यापी कह देते हैं और तुम हो विनाश काले प्रीत बुद्धि।
यानी तुम बाप को जानते हो, जो जानते हैं वो कौन है? प्रीत बुद्धि। तुम समझते हो हमने ही चौरासी जन्म लिए हैं और चौरासी जन्मों में पाप आत्मा तमो प्रधान बन गए हैं। यानी कि जो देवी देवताएं थे, भारतवासियों ने ही चौरासी जन्म लिए हैं। और अब नाटक पूरा होता है, सबको वापस जाना है। जहाँ घर से आए थे वापस से सबको सौभाग्य मिलेगा ना जाने का। तुमको और तुमको और तुमको बाप राजयोग सिखा रहे हैं। और ये है सबकी कयामत का समय, अर्थात सबके कार्मिक अकाउंट सेटल होने का समय, अर्थात सबका मौत का समय। तो उन यादवों की भी ईश्वर से प्रीत नहीं है, इसलिए कहा जाता है विनाश काले विपरीत बुद्धि। फिर बाबा ने क्लियर कर दिया, कोई भी देहधारी मनुष्य से प्रीत नहीं लगानी है। क्यों? वो तो है रचना, रचना से वर्षा मिल ना सके। भाई को भाई से वर्षा थोड़ा ही मिलता है। अब ये तो अच्छी रीति से समझाया है। तुम बच्चे अभी समझते हो उनकी है विनाश काले विपरीत बुद्धि और तुम्हारी है प्रीत बुद्धि। अब आगे सुनो स्पेशल वर्ड, बाबा के बच्चे सबकी है प्रीत बुद्धि। अब आगे सुनो, इसमें भी जो तीव्र प्रीत वाले हैं, कौन? तीव्र, फास्ट, जिनकी प्यार बाबा ज्यादा है, तीव्र प्रीत वाले हैं, यानी बाप से पूरी प्रीत रखते हैं। पूरी प्रीत माना हम बाबा से 21 जन्म स्वर्ग का वर्षा लेते हैं, इस जन्म का भी पूरा और अगले जन्मों का भी पूरा, क्योंकि वो बाबा ही सत्य बताते हैं। गॉड इज ट्रुथ कहा जाता है। इसका मतलब दुनिया में और कोई सत्य बोलने वाला नहीं है, तभी बाबा को बोला गया गॉड इज ट्रुथ. वो बाबा ही सत्य बताते हैं और कोई से प्रीत नहीं रखनी है। फिर बाबा ने कहा जब नया मकान बनाते हैं तो फिर नए मकान से प्रीत लगी जाती है, समझा जाता है पुराना मकान टूट ही जाना है, डिसमेंटल कर देना है इसको। तो हम भी पुरानी दुनिया से दिल तोड़ते जाते हैं। इस कलयुगी दुनिया से कोई अटैचमेंट नहीं, ये खत्म होने वाली है। किसी को दिल देंगे, किसी का दिल लेंगे तो फायदा क्या है? तो बाप समझाते हैं, अलर्ट, दिन प्रतिदिन वायुमंडल खराब होता जाएगा। लोग सोच रहे हैं अब बस ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। खाली कोरोना नहीं है ये, अभी तो आगे आगे माहौल, वायुमंडल और खराब होता जाएगा। देखते ही हो कितने हंगामे होते हैं, तो समझेंगे कि बस अभी ये खल्लास होते हैं और हमको जाना है नई दुनिया में। कहाँ जाना हमने? नई दुनिया में। तो नई दुनिया को याद करना पड़े, बेहद के बाप और वर्षे को याद करना है। वर्षा क्या है? नई दुनिया। तो बाप, बाप से वर्षा मिलता है, उसको याद करना है। और कोई को याद करने से मिलेगा कुछ नहीं। अब मनुष्य भक्ति मार्ग में तो कितना याद करते हैं, माँ बाप मित्र संबंधियों को याद करते हुए भी, फिर देवी देवताओं को कितना याद करते हैं, फिर पानी में स्नान करते हैं और पानी में स्नान करने को कहते हैं पतित पावनी, गंगा जी को कहते हैं पतित पावनी। फिर दिखाते हैं तीर मारा और गंगा निकल गई, और फिर गंगा जल मुख, मुख में देते हैं। समझते हैं थोड़ा भी गंगा जल मिलने से मुक्ति को पा लेंगे। और बाप कहती है भक्ति मार्ग, अब बाप कहते हैं यहाँ है ज्ञान की बातें, तुम थोड़ा भी ज्ञान सुनते हो तो फल मिल जाता है। <clears throat> तो ये है ज्ञान सुनने की बात। अमृत पीने की चीज नहीं है, ये ज्ञान है, ज्ञान अमृत है। ऐसे नहीं समझो कि भोग के दिन अमृत पिलाते हैं, नहीं, वो तो है मीठा पानी।
बाकी ये है ज्ञान की बात। तो ये ज्ञान जब पीते हैं हम, इससे हम मीठे बन जाते हैं, देवी देवता बन जाते हैं। तो ज्ञान अर्थात ज्ञान अर्थात बाप और सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानना। ये सृष्टि चक्कर कैसे फिरता है, कौन चौरासी जन्म लेते हैं। अब सब तो चौरासी जन्म ले ना सके, तो पहले पहले भारतवासी जो देवी देवता थे वो ही आते हैं और वही पूरे चौरासी जन्म लेते हैं। यानी कि जो देवता थे वही चौरासी जन्म भोग पतित बन जाते हैं। तो बाप आकर फिर कांटों से फूल बनाते हैं और मनुष्य देह अभिमान में आकर पांच विकारों में फंस पड़ते हैं। अब है ही रावण राज्य और सतयुग था दैवी राज्य। तो शिव बाबा ही स्वर्ग की पूरी रचते हैं। शिव बाबा ही स्वर्ग की पूरी रचते हैं। सूर्यवंशी स्वर्ग में सूर्यवंशी लक्ष्मी नारायण का राज्य था। अभी ये तुम जानते हो कि उसकी स्थापना अभी हो रही है। तुम्हारी विनाश काले प्रीत बुद्धि है, इसलिए तुम विजयी हो, इसलिए विजय है। सारे विश्व पर तुम विजय पाते हो। प्रीत बुद्धियों की सारे विश्व पर विजय पाते हो। ये अच्छी रीति याद रखना है। क्या कि हम पूरे प्रीत बुद्धि हैं, पूरे विश्व पर विजय पाते हो। यानी हम भारतवासी जो अभी कलयुग में हैं, सो फिर बदलकर स्वर्ग में जाएंगे। तो पुरानी दुनिया को छोड़ना है। ये विकारी संबंध कलयुग में क्या सबके विकारी संबंध, इसको बंधन कहा जाता है।
बंधन में जहाँ संबंधों से अच्छे संबंध बनाते हैं, सोचते हैं हम अच्छे संबंध रहे रहे के साथ, क्योंकि विकार है इसलिए बंधन बन जाते हैं। बंधन में जहाँ दुख मिलता है, सुख के लिए रिलेशन बनाते हैं, पर जहाँ विकार आएंगे वहाँ दुख मिलेगा ही मिलेगा। तो बंधन दुख देते हैं, संबंध सुख देते हैं। तो कलयुग में है बंधन। तुम विकारी बंधन से निकल निर्विकारी संबंध में जाते हो। फिर दूसरे जन्म में तुम अभी से प्रैक्टिस करेंगे निर्विकारी बनने की, फिर दूसरे जन्म में तुम विकारी बंधन में नहीं आएंगे। अभी का अभ्यास हमें आगे फ्रूट देगा। वहां है ही निर्विकारी संबंध, इस समय है आसुरी बंधन। आत्मा कहती है हमारी शिव बाबा से प्रीत है। किसकी? तुम ब्राह्मणों की प्रीत है। क्यों? क्योंकि तुम यथार्थ रीति बाबा को जानते हो। किसको जानते हो? बाप को। सृष्टि चक्र को जान तुम फिर औरों को समझाते हो। अब जितना जो औरों को समझाएंगे तो बहुतों का कल्याण करेंगे। तो जो जास्ती समझते हैं वही होशियार है और वही ऊंच पद भी पाते हैं। अब सेवा ही कम करते हैं, सर्विस ही कम करते हैं, तो पद भी कम पाएंगे। जो करेगा सो पाएगा, जितना करेगा उतना पाएगा। पतित तो सारी दुनिया है, हर एक को पतित से पावन होने का रास्ता बताना, पावन बनाना थोड़ा है, रास्ता बताना है, और कोई उपाय नहीं है। उपाय क्या है पावन बनने का? रास्ता क्या है? याद से ही विक्रम विनाश होंगे, याद से ही विक्रम विनाश होंगे। और जो दैवी संप्रदाय के हैं उनके सामने ये अक्षर गूंजेंगे। याद रखना, ये अक्षर गूंजते हैं कि नहीं गूंजते? और समझेंगे ये तो ठीक बात है, बरोबर हम ही देवी देवता बनते हैं, तो हमारा भोजन भी शुद्ध चाहिए, हमारा भोजन भी शुद्ध चाहिए, दैवी गुण भी यहीं धारण करने हैं।
कितने दैवी गुण धारण करने हैं? सर्व गुण संपन्न यही बनना है। अभी तुम बन ही रहे हो। ये लक्ष्मी नारायण देवताएं हैं, अब इनको भोग लगाते हैं तो क्या सिगरेट का, सिगरेट आदि का भोग लगाते हैं? सिगरेट पीने वाला ऊंच पद पा नहीं सकता। ये कोई दैवी चीज नहीं है। सिगरेट पिएंगे, वह लहसुन प्याज आदि खाएंगे तो और ही गिर जाएंगे। क्या वैसे और ही गिर जाएंगे। कहते हैं ये छोड़ने से तबीयत खराब हो जाती है। लोग कहते हैं ना, लहसुन नहीं खाएंगे तो प्रॉब्लम आ जाती है। इससे डॉक्टर्स अपने बिजनेस के लिए लोगों को मिसयूज करते हैं, ताकि लोग, डॉक्टर तो है ना, जितने लोग बीमार होंगे उतनी उनकी इनकम बढ़ेगी। लहसुन तो जहर है, लहसुन प्याज तो जहर है, ये कोई डॉक्टर बताते ही नहीं है, ठीक है ना। तो क्यों जहर है? क्योंकि लहसुन ठीक नहीं करता, ये बीमारी को सिर्फ दबाता है। जब टेस्ट कराते हैं देखते हैं बीमारी तो है नहीं, और लोग खुश हो जाते हैं। ये नहीं पता कि वो दबा रहा है, एक ही बारी वो बस्ट होती है, इंसान फिर ख़त्म हो जाता है। ये ज्ञान तो देते नहीं। तो बाबा ने कहा और ही गिर जाएंगे। कहते हैं ये छोड़ने से तबीयत खराब हो जाती है। शराब सिगरेट पीने से वाले कहते हैं तबीयत खराब हो जाती है। क्यों? कि वो सोचते हैं शराब पिएंगे टाइम पर नींद आ जाएगी, सवेरे आराम से उठेंगे, और शराब नहीं पिएंगे रात को नींद नहीं आएगी, सवेरे काम नहीं कर पाएंगे, तबीयत खराब हो जाएगी। क्या इलाज है उसका फिर? क्या इलाज है? छोड़नी है, छूटे कैसे? तो बाप कहते हैं शिव बाबा को याद करो। अरे उसको याद करके प्रैक्टिकल में देखो सही कैसे बड़े इजीली सब छूट जाता है। छोड़ना कुछ नहीं है, खुद ही छूट जाता है। क्योंकि छोड़ेंगे तो दोबारा पकड़ेंगे उसको, जो छूट जाता है दोबारा पकड़ने की जरूरत नहीं पड़ती। इसलिए बाबा कहते हैं शिव बाबा को प्रैक्टिकल में याद करो। ये आते सब छोड़ दो तो तुम्हारी सदगति होगी। अब सिगरेट की आदत तो बहुतों में रहती है, बाबा को सब पता होता है।
समझानी दी जाती है कि देवताओं को कभी भी ये भोग नहीं लगाया जाता है, तो तुमको देवताओं जैसा यहाँ ही बनना है। तुम छी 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 चीजें खाते रहेंगे तो वही बास आती रहेगी। अब देखो, सिगरेट व शराब पीने वालों से दूर से ही बास आती है, है ना, दूर से स्मेल आती है। और जो लहसुन खाते हैं वो गाड़ी में अगर आपके साथ बैठ जाएं, उनके तो शरीर से क्या, उनके रोम रोम से बदबू आती है। गाड़ी में अगर बैठते हैं ना, एसी बंद करके शीशे सारे खोलने पड़ते हैं, एसी भी चलता रहता है, शीशे भी खोल देते हैं, इतनी बदबू आती है, सोचते हैं कब उतरेंगे भाई साहब ये, नहीं, ऐसी बदबू आती है लहसुन खाने वालों से। तो तुम बच्चों को दैवी गुण धारण करने हैं और वैष्णव बनना है। वैष्णव बनना है यानी जैसे विष्णु की संतान है तुम। विष्णु, वैष्णव कहाँ से निकला? विष्णु से। तुम विष्णु अर्थात दैवी संतान बनते हो। या हो तुम ईश्वरीय संतान। तो ये तुम्हारा संगम युग पर तुम्हारा ये सर्वोत्तम जन्म है। क्यों? क्योंकि इस समय है ईश्वरीय संतान, देवताओं से भी उत्तम तुम हो। वो दैवी संतान कहेंगे और तुम हो ईश्वरीय संतान। तुम औरों को भी उत्तम बनाने वाले हो। ये है बेहद के बाप की मिशनरी, मिशन। हर एक का मिशन होता है, हर एक का लक्ष्य होता है। अब क्रिश्चियन लोगों की मिशनरी होती है, उनका भी मिशन होता है, लक्ष्य, और उसको चलाने को कहते हैं मिशनरी। तो क्रिश्चियन लोगों की मिशनरी होती है ना, अपने क्रिश्चियन धर्म में बहुतों को कन्वर्ट करते हैं, और ये है ईश्वरीय मिशनरी। मिशन क्या हमारा? ईश्वर का। तुम क्या करते हो? शूद्र से ब्राह्मण धर्म में कन्वर्ट करते हो। क्यों करते हो? ब्राह्मण क्यों बनाते हैं सबको? हम देवता धर्म में कन्वर्ट हो जाते हो। फिर तुम देवता धर्म में कन्वर्ट हो जाते हो। हम ब्राह्मण किस लिए बनाते हैं? देवता बनाने के लिए। तुम जानते हो हम शूद्र से अब क्या बने हैं? ब्राह्मण। तो तुम जीते जी मरे हो। विकारों को छोड़ दिया। बताया विकार क्या है, पर छोड़ दिया।
सब कुछ पता होते भी छोड़ दिया। कलयुगी संबंध बंधन जो थे, संबंध को भी संबंध कहते थे, जो बंधन थे सब छोड़ दिए। तो क्या बन गए तुम? ब्राह्मण, यानी जीते जी मरे। फिर जाकर बनेंगे देवता। जन्म गर्भ से ही मिलेगा, उसको कहते हैं कलयुग में है गर्भ जेल, वो की गर्भ महल, पेनलेस। तो यहाँ तुमको बाप ने धर्म का बच्चा बनाया है, एडॉप्ट किया है। किस लिए? धर्म का बच्चा क्यों बनाया? धर्मात्मा बनाने के लिए। बाप ने तुमको अपना बनाया है। बच्चों को बाप सिखलाते हैं और ब्राह्मण से फिर देवता बनते हैं। ये मनुष्य कितने ऊंचे हैं, इनमें सब दैवी गुण हैं। देवताओं में है तो मनुष्य दैवी गुण है। जब तुम आत्मा पवित्र बन जाएगी तो फिर शरीर भी पवित्र चाहिए। पुराने शरीर को खत्म होना है, फिर तुमको शरीर नया सतो प्रधान चाहिए, सातों गुण जिसमें हो ऐसा शरीर चाहिए। सतयुग में पांच तत्व भी सतो प्रधान बन जाएंगे। तो बाप कहते हैं, फिर वर्णों की बात आई, बाप कहते हैं तुम शूद्र वर्ण में थे, अब फिर ब्राह्मण वर्ण के बने हो, फिर आएंगे दैवी वर्ण में। चौरासी जन्म लेंगे ना। ब्राह्मण वर्ण को भक्ति मार्ग वालों ने गुम कर दिया। चार दिखाते हैं, देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ब्राह्मण खत्म कर दिए और ब्राह्मणों को बनाने वाला का ही खत्म कर दिया। अब बाप शूद्र से ब्राह्मण बनाए, फिर बनाते हैं देवता। तो अब तुम ब्राह्मण हो चोटी, बाजोली होती है ना। अभी ब्राह्मण है, फिर देवता बनेंगे, फिर क्षत्रिय बनेंगे, फिर वैश्य बनेंगे, फिर शूद्र बनेंगे, फिर बनेंगे ब्राह्मण। इसको कहा जाता है चक्कर। अभी तुम ब्राह्मण वर्ण में हो, ये नॉलेज तुम्हें अभी है, फिर तो प्रारब्ध मिल जाएगी, इसका रिवार्ड मिल जाएगा।
रिवार्ड क्या है? वहां सदा सुखी रहेंगे, वो भी 21 जन्म नंबरवार इस समय के पुरुषार्थ अनुसार। इस समय जिंदगी में मेहनत कर लो, पूरे 5000 सालों में मेहनत से मुक्त रहोगे, बिना मेहनत के सब प्राप्ति होती रहेगी। कोई रजाई घराने में, कोई प्रजा में जाएंगे। रजाई घराने में सुख बहुत है, फिर कलाएं कम होती हैं। तो तुमको 84 जन्मों का ज्ञान मिला है और स्मृति आई, आ गया कॉन्शियस में आ गई सारी। बाप आकर समझाते हैं, मीठे मीठे बच्चों, तुम्हारे अब 84 जन्म पूरे हुए हैं। अब कोई ने 84 जन्म, कोई ने 80, कोई ने 50 या 60 जन्म भी लिए हैं। सबसे जास्ती तुम भारतवासी सुख देखते हो। इस ड्रामा में तुम्हारा नाम वाला है, तुम्हारे मंदिर हैं, कितनी लोग कीर्ति करते हैं, कितनी पूजा करते हैं तुम्हारी। देवताओं से भी तुम ऊंच हो और जानते हो हम सो पूज्य बनते हैं, देवता बनते हैं यानी पूज्य बनते हैं। सतयुग में हम किसी को भी पूजते नहीं, ना हमको कोई पूजते हैं। वहां हम है ही पूज्य, फिर कलाएं कम होती जाती हैं और हम पूज्य से फिर पुजारी बन माथा टेकते हैं। द्वापर में हम पुजारी बनना शुरू करते हैं, अंत में फिर सभी व्यभ्याचारी बन जाते हैं। पहले अव्यभ्याचारी एक ही पूजा करते हैं, फिर अनेकों की पूजा करना मानी व्यभ्याचारी बन जाते हैं। और लास्ट में तो ये शरीर पांच तत्वों का बना हुआ है, उनकी कोई बैठ पूजा करते हैं। देहधारी की भी मूर्ति बना दी, उसकी पूजा करते हैं, तो उसको कहा जाता है भूत पूजा, तत्व पूजा। हर एक में पांच भूत हैं। तो देह अभिमान का भूत, फिर देह बनाया, फिर काम क्रोध का भूत। तो क्या कहो, क्या कहेंगे? भूत संप्रदाय कहो अथवा आसुरी संप्रदाय कहो, बात तो एक ही है। तो बाप आकर फिर बनाते हैं दैवी संप्रदाय, पूरी देवताओं की पूरी कम्युनिटी बनाते हैं। तो बाप आते ही हैं भूतों से छुड़ाने और अपने साथ योग लगाए देवता बनाते हैं। गुरु नानक ने भी महिमा गाई है वाहेगुरु की, क्या कि परम पिता परमात्मा ने मनुष्य को देवता बनाया। मनुष्य से देवता किए करत न लागी वार जब वो आए, और वही है पतितों को पावन बनाने वाला। यानी मनुष्यों को देवता को या पतितों को पावन बनाने वाला को। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। अब मुख्य पॉइंट सुनो। धारणा के लिए मुख्य सार है, ब्राह्मण से देवता बनने के लिए क्या बनना है हमने? ब्राह्मण से ब्राह्मण ही रह के फंस नहीं जाना है, ब्राह्मण से देवता बनना है। उसके लिए जो भी छी छी आते हैं, सबको पता होता है मेरी कौन कौन सी चीज आते हैं, उन सबको छोड़ना है और सेवा क्या करनी है? शूद्रों को ब्राह्मण धर्म में कन्वर्ट कर देवता बनाने के लिए ईश्वरीय मिशन के कार्य में सहयोगी बनना है। बाकी शराब, सिगरेट या जो भी गंदी आते हैं वो निकाल देनी है। जो भी गंदी आते हैं, जो देवताओं के काबिल नहीं है, लायक नहीं है, वो निकाल देनी है। जो मेरे बाप को अच्छी नहीं लगती है वो निकाल देनी है। कौन कह रहा है? मेरा बाबा, मीठा बाबा, प्यारा बाबा। दूसरा, इस विनाश काल के समय में, इस विनाश काल के समय में एक बाप से सच्ची प्रीत रखनी है, पूरी प्रीत रखनी है। पुराना मकान टूटने वाला, ये कलयुगी दुनिया खत्म होने वाली है, इसलिए इससे दिल निकाल नए से लगानी है। नया खिलौना चाहिए ना, तभी तो पुराना खिलौना खिलौना छोड़ेंगे। नया खिलौना क्या है? सत्य। योग में कहते हैं बाबा से परमधाम चले गए, फिर सत्य में आ गए।
करना क्या है? वरदान। श्रेष्ठ वृत्ति द्वारा प्रवृत्ति को प्रगति का साधन बनाने वाले सदा समर्थवान भव। दोबारा बताऊं, श्रेष्ठ वृत्ति द्वारा प्रवृत्ति को प्रगति का साधन बनाने वाले सदा समर्थवान भव। कौन है आज हम? सदा समर्थवान। समर्थ होता है पावर, समर्थवान मीन्स पावरफुल। हम कौन है आज? सदा पावरफुल। कैसे बने? जब प्रवृत्ति को, परिवार को प्रगति का साधन बनाया। जो परिवार आपका है वही आपकी हेल्प कर रहा है आपको आगे बढ़ाने के लिए। वो कैसे करेगा? जब आपने वृत्ति श्रेष्ठ रखी है। प्रवृत्ति किससे बनती है? वृत्ति से। वृत्ति किससे बनती है? विचारों से। विचार किससे बनते हैं? स्मृति से। तो आपकी स्मृति में क्या है वैसा विचार चलेगा, फिर विचार कंटिन्यूस चलेगा, आपका एटीट्यूड बन जाएगा, आपका बिहेवियर बन जाएगा, वो आपकी बन गई वृत्ति। उस वृत्ति से आपका परिवार बन रहा है। तो परिवार को अच्छा बनाने के लिए अपनी वृत्ति बदलो, वृत्ति के लिए अपनी संकल्प संकल्प को बदलो, संकल्प के लिए अपनी स्मृति में देखो क्या रहता है। बाबा है, बाबा का वर्षा याद है, सारा कुछ सदा समर्थवान बन जाएंगे। सुना बाबा ने कैसे बताया, प्रवृत्ति में पहले वृत्ति से पवित्र व अपवित्र बनते हैं। पहले एटीट्यूड आपका होता है, ख्याल आता है पहले। यदि वृत्ति को सदा एक बाप के साथ ही लगा दो, यानी एक बाप दूसरा ना कोई, ऐसी ऊंची वृत्ति रहे तो प्रवृत्ति प्रगति का साधन बन जाएगी। जो परिवार से आज बंधन थे, जो परेशानी आ रही थी, है ना, वो परिवार आपको हेल्प करने लग जाएगा, क्योंकि आप वृत्ति आपकी अच्छी बन गई। मेरा तो एक बाप दूसरा ना कोई, क्योंकि बाप है बीज, बीज को पानी देते रहोगे सबको पानी मिल जाएगा, है ना। सबको खुश करोगे कोई नहीं खुश होगा, एक बाप को खुश कर दो सब खुश होना शुरू हो जाएंगे। वृत्ति ऊंची और श्रेष्ठ है, श्रेष्ठ मीन्स बाबा के हिसाब से है, तो चंचल हो ही नहीं सकती। ऐसी श्रेष्ठ वृत्ति द्वारा प्रगति करते हुए गति सदगति को सहज ही पालेंगे। फिर सब कंप्लेंट कंप्लीट हो जाएगी। अगर आप कंप्लीट बन गए, कैसे पता लग गया? नो क्वेश्चन, कोई किसी के लिए गिला शिकवा नहीं है, कोई क्वेश्चन ही नहीं है, सब बढ़िया है, मेरा परिवार है।
ठीक है ना। बाबा का दिया गया परिवार है, बस, नो कंप्लेंट, कंप्लीट। उसके लिए स्लोगन दिया बाबा ने, अगर पवित्रता स्वप्न मात्र भी हिलाती है, सपने में भी अगर पवित्रता हिलाती है तो निश्चय का फाउंडेशन कच्चा है, तो निश्चय का फाउंडेशन कच्चा है। इसका मतलब क्या, बाबा पे निश्चय नहीं है? बाबा पे निश्चय नहीं है? क्या कहोगे, निश्चय नहीं बाबा पे? सब कहेंगे बाबा पे तो पूरा निश्चय है। जब निश्चय की बात होती है, निश्चय के फाउंडेशन में चार फाउंडेशन होते हैं। स्वयं पे निश्चय, बाबा पे निश्चय, ड्रामा पे निश्चय और मीठे ब्राह्मण परिवार पर निश्चय।
प्योरिटी पे कैसे लागू होती है?
तो अपने पर निश्चय की कमी है, बाबा पे तो निश्चय है, अपने पर निश्चय की कमी है, ठीक है ना। तो ड्रामा का पार्ट पक्का नहीं है तो प्रॉब्लम आती है, ठीक है ना। अपने पे निश्चय आ जाए, कैसे आएगा अपने में निश्चय? जब आप हर एक बात बाबा को बताते हो और उसके बाबा के दिए हुए कार्य को प्रैक्टिकल में करना शुरू कर देते हो, निश्चय बुद्धि विजयंती है। आप निश्चय से उसको करो, क्योंकि एक कदम आपका कदम कदम बाबा की जब मदद मिलती है, एक काम ठीक होता है, हाँ बाबा ने ठीक कर दिया। दूसरा काम ठीक होता है, वाह बाबा ने ठीक कर दिया। फिर अपने पे भी निश्चय हो जाता है, बाबा पे निश्चय हो जाता है, ड्रामा पे निश्चय होता है, परिवार पे निश्चय होता है। क्या कराते हैं? निश्चय बुद्धि विजयंती। ओम शांति।